नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। प्यारे दोस्तों, जीवन की सुख सुविधाओं को पूरा करने के लिए धन की आवश्यकता होती है। धनवान बनने के लिए हर कोई दिन रात मेहनत करता है। मन के अनुरूप परिणाम ना मिल पाने के कारण निराशा का सामना करना पड़ता है, या फिर धन आता तो है लेकिन पास में रुक नहीं पाता। यदि आपको भी धन प्राप्त करने के लिए मुश्किलों से गुजरना पड़ रहा है तो हम आपको बताएंगे लहसुन के कुछ चमत्कारी उपाय, साथ ही कुछ अन्य वस्तुओं के बारे में, कुछ अन्य कार्यों के बारे में भी आपको बताएंगे जिनसे आप जीवन में सुख समृद्धि की अगर आपकी कामना है या फिर धन की कामना है या किसी भी तरह की कामना है, उसे आप पूरा कर सकते हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी जी एक ऐसी देवी हैं जिनके सामने हल्की सी साधना अगर कोई व्यक्ति कर देता है तो माता लक्ष्मी जी तुरंत उस व्यक्ति पर प्रसन्न हो जाती हैं। और सही साधना अगर आपने सिद्ध कर दी तो माता लक्ष्मी जी के माध्यम से दोस्तों आपके जीवन में चल रही समस्याओं का हमेशा हमेशा के लिए अंत हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपकी समस्या चल रही है जीवन में और आप माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, वो भी लहसुन के माध्यम से और यहाँ बताए जाने वाले कुछ अन्य उपायों के जरिए, तो इस Video को बिना स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इसी प्रकार से देखा जाता है कि सुख समृद्धि, स्नेह, प्यार, धन दौलत की प्राप्ति करने के लिए तांत्रिक लोग जो होते हैं वो लहसुन का ही प्रयोग करते हैं। आपको बता दें कि अगर आपके जीवन में परेशानी है, कष्ट है, आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, परंतु आपको उसका फल नहीं मिल पा रहा है, आप घर पर आते हैं तो रोज़ लड़ाई झगड़े लगे रहते हैं, तो मान के चलिए अगर आप मेहनत जहां भी कर रहे हैं या फिर करने जा रहे हैं वहां आपका निरादर होता है, आपको इज्जत नहीं मिलती है, तो दोस्तों आपके जो ग्रह हैं वो आपका साथ नहीं दे रहे, अर्थात आपके तारे जो आपका साथ छोड़ चुके हैं। लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो उपाय इस Video में बताए जाएंगे जिनमें आपको एक पैसा भी खर्च नहीं करना है, परंतु इन उपायों को करने के बाद मान के चलिए माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद देना तय है। हर व्यक्ति के सुखमय जीवन जीने की पहली चाहत होती है, इसके लिए वो अथक मेहनत करता है, लेकिन कभी-कभी किसी-किसी के साथ ऐसा होता है कि उसके बहुत अधिक मेहनत के बाद भी उसे सफलता नहीं मिलती। ऐसे लोगों को चाहिए कि वे ज्योतिष शास्त्र के छोटे से उपाय ज़रूर करें। मान्यता है कि इस छोटे से उपायों को अपनाने से सफलता मिलती है और समाज में मान सम्मान भी बढ़ता है। आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। दोस्तों, रात को सोने से पहले करें ये काम। रात में सोने से पहले बेड के पास सिरहाने की ओर एक बर्तन में पानी भरकर रखें। सुबह सोकर उठने के बाद इस पानी को घर से बाहर फेंक दें। मान्यता है कि ऐसा करने से बहुत लाभ मिलेंगे। रात में आने वाले बुरे सपने बंद हो जाएंगे, जीवन खुशहाल रहेगा, घर परिवार में आने वाली नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी। इन चीज़ों को मिलाकर करें स्नान। सुबह स्नान वाले पानी में गुड़, शहद, हल्दी, नमक में से कोई एक चीज़ थोड़ी सी मिला लें। उसके बाद उस पानी से स्नान करें। इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, सभी कार्यों में मेहनत के अनुरूप सफलता मिलेगी।
नहाने के बाद करें ज़रूर ये काम। प्रतिदिन स्नान करने के बाद तांबे के लोटे में जल लें और उसमें थोड़ा सा सिंदूर मिला लें। अब इस सिंदूर मिले जल से सूर्योदय के समय सूर्य देव को अर्घ दें। इससे समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, जीवन निरोगी बनेगा, दीर्घायु को आप प्राप्त करेंगे। प्रतिदिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। धार्मिक मान्यता है कि जो लोग प्रतिदिन दुर्गा सप्तशती के द्वादश यानी कि बारहवें अध्याय का पाठ करते हैं, उन पर माँ दुर्गा की विशेष कृपा होती है। उनकी कृपा से व्यक्ति को समाज में मान सम्मान और यश कीर्ति में बढ़ोतरी होती है। साथ ही व्यक्ति की आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। इसी के साथ दोस्तों, बड़े से बड़े वैज्ञानिक हो चाहे बड़े से बड़े ज्योतिष, हर किसी ने यही बताया है कि लहसुन एक ऐसी औषधि है जो लोगों के जीवन में कई तरीके की समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहेंगे कि ये कोई टोटका नहीं है, बल्कि एक साधारण से उपाय है। एक ऐसा उपाय जो आपके जीवन में गरीबी, दरिद्रता, परेशानी हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। दूसरे तरीके से देखा जाए तो माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। इसी के साथ ही लहसुन के सेवन से पुरानी सर्दी, फेफड़ों का दर्द, जुकाम, निमोनिया और अस्थमा कम हो जाता है। इसे खाने से दिल के साथ साथ सांस की बीमारियाँ भी दूर होती हैं। इसके लिए आप रोज़ाना सुबह नित्य क्रिया से निवृत्त होने के बाद खाली पेट लहसुन की एक कली खा सकते हैं। दोस्तों, धन दौलत की वर्षा खुद माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर करेंगी। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिले तो सबसे पहले इस Video को लाइक कर दीजिए, comment बॉक्स में लिख दीजिए जय माता लक्ष्मी। दोस्तों, आपने देखा होगा कि आपके रसोई घर में काफ़ी ऐसा सामान होता है जिनकी सही तरीके से अगर आप उपाय करें तो काफ़ी लाभ आप अपने जीवन में पा सकते हैं। तो दोस्तों, आपके घर में लहसुन तो ज़रूर होगा। आप अगर अपने किचन में जाएंगे तो आपको वहाँ पर लहसुन ज़रूर दिखाई देगा। इसी प्रकार से दोस्तों बता दें कि जितनी भी चीज़ें होती हैं वो किसी ना किसी भगवान को समर्पित होती हैं। इसी प्रकार से जो हल्दी होती है वो भी भगवान विष्णु जी को अर्पित की जाती है। दूसरी तरफ देखा जाए जो सरसों का तेल भगवान शनिदेव जी महाराज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और वहीं हम बता दें कि जो लहसुन होता है उसका उपयोग माता लक्ष्मी जी की साधना के लिए किया जाता है। लहसुन खाने में स्वाद बढ़ाने का काम करता है। आयुर्वेद में इसे एक गुणकारी औषधि माना जाता है। हालांकि इसके फायदे बस यहीं तक सीमित नहीं हैं। ज्योतिष शास्त्र में लहसुन को टोटकों के रूप में भी उपयोग किया जाता है। लहसुन के टोटके सोई किस्मत को जगाने का काम करते हैं। दोस्तों, लहसुन तांत्रिक गुणों में सबसे उत्तम मानी जाती है। आयुर्वेदिक भाषा में देखा जाए तो लहसुन अपने दम पर कई तरीके के रोगों को जड़ से ख़त्म कर सकती है। दोस्तों, अगर आप लहसुन के सही तरीके से उपाय करके माता लक्ष्मी जी के सामने प्रार्थना करते हैं तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी को आपको आशीर्वाद देना तय है। सरल भाषा में समझ लीजिए दोस्तों, अगर आप माता लक्ष्मी जी के सामने सही तरीके की साधना करेंगे तो माता लक्ष्मी जी तुरंत आपको आशीर्वाद दे देंगी। दोस्तों, एक बात समझ लीजिएगा कि कभी भी आप किसी पंडित को पकड़ते हैं या किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, किसी भी ब्राह्मण के पास जाते हैं और उनसे पूजा करवाते हैं, मतलब आप अपने अच्छे के लिए पूजा करवाते हैं, उसका सीधा लाभ नहीं मिलने वाला।
लेकिन आप अगर आप ये उपाय खुद करते हैं, अपने हाथों से करते हैं, तो इसका सीधा सीधा लाभ आपको मिलेगा। आपके जीवन में चल रही समस्याएं खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों आपको करना क्या है मैं आपको बता देती हूँ। माता लक्ष्मी जी को खुश करने के लिए केवल और केवल आपको जो करना है, आपको बहुत ध्यान से सुनना है। इस उपाय को लगातार चार शुक्रवार अगर आप कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिल जाता है। दोस्तों सबसे पहले उपाय जो आपको करना है वो करना है कि शाम के वक्त आपको सात बजे के करीब और सूर्यास्त के बाद अपने घर पर माता लक्ष्मी जी की फोटो रखी है जो आपने, या फिर चित्र जो रखा है उसके सामने बैठकर एक घी का दीपक जलाना है। बहुत ध्यान दीजिएगा, जो घी का दीपक होना चाहिए एक लाल कपड़े के ऊपर आपको जलाना है और उसी दीपक के पास आपको लहसुन पकड़कर माता लक्ष्मी जी के चरणों को छुआना है। दोस्तों जैसा कि आप माता लक्ष्मी जी के चरणों को उस लहसुन को छुआएंगे, आपको वहां पर एक बीज मंत्र का जाप करना है। दोस्तों ये जो बीज मंत्र होगा यही पूरा आपका उपाय करेगा और ये बीज मंत्र अगर आप पूरी तरीके से वहां पर पढ़ लेते हैं दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, केवल जो लहसुन होता है आपको घी के दिए के पास उसको रखना है लाल कपड़े के ऊपर, और वहां पर माँ लक्ष्मी जी और सरस्वती जी की आपको दो फोटो रखनी है, उसे घी के दीपक से आपको आरती उतारनी है दोस्तों, माँ लक्ष्मी की और माँ सरस्वती की। उसके बाद आपको जो लहसुन मैंने बताया है उसको पकड़कर आपको उनके पैर से छुआना है, एक बीज मंत्र का प्रयोग करना है। ये बीज मंत्र ध्यान से सुनिएगा, ये माता लक्ष्मी और माता सरस्वती दोनों के लिए है। जय जय हे भगवती सुरभारती, तव चरणों प्रणमामि, नादत्वमय ज वागेश्वरी चरणम ते गच्छामि। दोस्तों जैसे ही ये मंत्र आप पूरा कर देंगे उसके बाद जो लहसुन है उसको आपको उठा करके ऐसी जगह रख देना है जहाँ पर आप पैसा रखते हैं, जैसे कि आप कोई अलमारी में पैसा रखते हैं तो वहाँ रख देना है, या फिर अगर आप जॉब में जाते हैं, नौकरी में जाते हैं तो ये जो लहसुन है ये आपको पर्स में रखना है और प्रत्येक दिन ये आपको अपने पास रखना है। जैसे ही ये पुराना हो जाएगा तो आपको यही प्रक्रिया अपनाकर अपने जीवन में पैसे की वृद्धि करनी है। हम आपसे वादा करते हैं दोस्तों, आपके जीवन में चल रही समस्याओं को समाप्त कर देगा ये उपाय और आपको धन की प्राप्ति होगी। इसी के साथ देखिए दर्शकों, अब मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूँगी एक पौधे के बारे में। इस पौधे के चमत्कार जानोगे तो कल से आप इसकी जड़ का सेवन ज़रूर करना शुरू कर दोगे, बिल्कुल यकीन के साथ मैं ये कह सकती हूँ। कल से ये पौधा आपके लिए फिर साधारण पौधा थोड़ी ना रहेगा, आपके लिए ये किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है। ये चमत्कारों से भरा हुआ पौधा है और हमें बिल्कुल ही गर्व करना चाहिए कि हमें गर्व होना चाहिए कि हम भारत भूमि में पैदा हुए हैं। दोस्तों इस पौधे का नाम जान लीजिए तो इस पौधे को अतिबला के नाम से जानते हैं। इसे कई जगह महाबला के नाम से भी जाना जाता है। नाम से ही स्पष्ट है दोस्तों, अतिबला महाबला, जिसमें अत्यधिक बल पाया जाता हो। हमारे गुरु कहा करते थे कि इसे जड़ का पाउडर बना लीजिए और इसकी जड़ के पाउडर का अगर एक वर्ष तक सेवन किया जाए तो शरीर में एक हाथी का बल आता है। ध्यान से सुनना, दो वर्ष तक सेवन करेंगे तो दस हाथी का बल आएगा, तीन वर्ष तक सेवन करेंगे तो सौ हाथी का बल आएगा, चार वर्ष तक सेवन करेंगे तो हज़ार हाथी का बल आएगा और अगर आप पाँच वर्ष तक सेवन करेंगे तो पूरे दस हज़ार हाथी का बल आता है। मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस प्रकार से बल आएगा और कैसा बल आता है और इसके लिए हमें कौन सी साधना करनी पड़ेगी, अर्थात कौन सी ऐसी चीज़ है जिसे परहेज करना पड़ेगा। इसी के साथ वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। दोस्तों, आइए सर्वप्रथम जानते हैं कुछ दैविक प्रयोग, इसके बाद जानेंगे इसका आयुर्वेदिक प्रयोग। तो ऐसा माना जाता है कि इसकी जड़ को पहनने से नवग्रह की जो पीड़ा होती है वो समाप्त हो जाती है। नवग्रह आपका बाल भी बांका नहीं कर पाते। इसको पहनने का जो शुभ दिन होता है वो है बुधवार। बुधवार के दिन इसकी जड़ को आपको चांदी के तावीज़ में डालकर आपको धूप का धुआं दिखा करके आपको धारण करना होता है। धारण करने के बाद आपकी नवग्रह की जो पीड़ा है वो स्थिर हो जाती है, शांत हो जाती है, बिल्कुल भी नहीं सताती है। ये भी माना जाता है कि भूत प्रेत निजी शक्ति से अगर आप परेशान हैं, आप चाहते हैं कि आप उनसे हमेशा बचे रहें, भूत प्रेत आपसे डरे, निजी शक्ति आपसे भागे, तो हनुमान जी महाराज को इस जड़ को समर्पित करने के बाद 24 घंटे के लिए समर्पित कर दीजिए। इसके बाद इसे लाल कपड़े में बांध करके हनुमान जी महाराज का ध्यान करते हुए इसे आप अपने दाहिने भुजा में धारण करें। पुरुष है तो दाहिनी भुजा में धारण करें, बिल्कुल ही भूत प्रेत निजी शक्ति आपसे दूर भागेगी। ये भी माना जाता है कि इसके धारण करने के बाद चांदी के तावीज़ में इसकी जड़ को धारण करें तो आप जहां भी जाओगे लोग आपसे सर झुका लेंगे, आपसे डरेंगे, अर्थात आपसे कोई मुकाबला करने में बिल्कुल सक्षम नहीं होता। ये भी माना जाता है कि इसके धारण करने के बाद हमें रोगों से मुक्ति मिलती है। आपके शरीर में किसी भी प्रकार का असाध्य रोग है जो कि ठीक नहीं हो पा रहा, तो अब इसके धारण करने के बाद ये रोगों को धीरे-धीरे समाप्त करता है, रोगों से हमारे शरीर को मुक्त रखता है। इसे घर में स्थापित करके रखने से घर हमेशा सुरक्षित रहेगा, नकारात्मक शक्तियों से संपूर्ण घर की रक्षा करता है, क्योंकि नाम से ही स्पष्ट है अति बला, जिसके अंदर अत्यधिक बल पाया जाता है। दैविक, दैहिक, सात्विक सभी प्रकार की पीड़ा को ये दूर करने में ये सामर्थ्यवान है। इसके पाँच से आठ और गजब के फायदे आपको बताने वाली हूँ। ऐसा माना जाता है कि लाल कपड़े या फिर सफ़ेद कपड़े में इसे लपेट करके अगर आप इसे धन स्थान में रखते हैं तो बिल्कुल ही ये धन लक्ष्मी को बढ़ाने का काम करता है। तिजोरी में रखते हैं तो पैसे के अत्यधिक खर्च को ये होने नहीं देता। दुकान है, व्यापार स्थान है, यहाँ पर रखते हैं तो दुकान में ग्राहकों की भीड़ को तेज़ी से बढ़ाने का काम करता है। व्यापार अगर मंदा चल रहा है तो आपको तेज़ी से तरक्की प्राप्त होगी। ये भी कहते हैं कि इसकी जड़ का तिलक करने से जिसको देखो वो वश में हो जाता है। और भी बहुत सारे चमत्कारी फ़ायदे बताऊंगी, ये भी माना जाता है दर्शकों की इसकी जड़ को सूंघने से भूत प्रेत छोड़ देते हैं। अगर किसी को भूत प्रेत बाधा लगा हो तो इसकी जड़ को सूंघने से भूत प्रेत छोड़ देंगे और ये निर्बल को बलवान बना देता है। जो निर्बल व्यक्ति अगर इसे खाएगा या फिर इसे धारण करेगा तो ये बलवान उसे बना देता है। और अगर घी के साथ इसकी जड़ का पाउडर बना करके अगर नित्य खाया जाए तो शरीर को लोहे समान, वज्र समान बना देता है, बिल्कुल ही शरीर को कठोर बना देता है। तो कैसे करना है इसका सेवन? आधा गिलास गुनगुने गाय के दूध के साथ में पाँच ग्राम इसकी जड़ के पाउडर को सुबह शाम आपको आधा गिलास गुनगुने दूध में डाल करके नित्य सुबह शाम आपको पीना है। गाय कौन सी होनी चाहिए? देसी गाय होनी चाहिए। उन्नत नस्ल किस्म की गाय का प्रयोग आप ना करें। कब तक पीना है? एक वर्ष से लेकर अगर आप इसका सेवन पाँच वर्ष तक करेंगे तो आपके अंदर कई गुना हाथी का बल आ जाएगा। आप चाहें तो इसका सेवन एक वर्ष भी कर सकते हैं या दो वर्ष भी कर सकते हैं, लेकिन ये बल आपको तब ही प्राप्त होगा जब आप नशीली चीज़ों के सेवन से दूर रहेंगे। परहेज में क्या करना है? सर्वप्रथम तो नशीली चीज़ों के सेवन से आपको दूर रहना है, अमल का त्याग कर देना है। किसी भी प्रकार के जो अमल आप खाते हैं तो उसका आपको परित्याग कर देना है। दिन में नहीं सोना है और शिव मंदिर में ही पाँच वर्ष आपको व्यतीत करने हैं। ज्योतिष शास्त्र में बताए गए टोटके उपाय किस्मत का साथ दिला सकते हैं, जीवन की कई बाधाओं से राहत दिलाते हैं। यदि कड़ी मेहनत के बाद भी सफलता ना मिले तो आप ये उपाय आजमा सकते हैं। ऐसे में लहसुन की कली के कुछ अन्य उपाय टोटके जान लेते हैं। हालाँकि बहुत कम लोग ही ये बात जानते होंगे कि लहसुन के उपाय व्यक्ति को अमीर बना सकते हैं। लहसुन के टोटके आर्थिक तंगी को दूर कर सकते हैं, तरक्की में आ रही बाधाओं को दूर कर सकते हैं और आपको सफलता दिला सकते हैं। आइए जानते हैं वास्तु और ज्योतिष में बताए गए लहसुन के उपायों के बारे में। अगर आपके घर में हमेशा लड़ाई झगड़े होते हैं या फिर कलह की स्थिति रहती है तो लहसुन का ये टोटका बहुत कारगर साबित हो सकता है। इसे दूर करने के लिए एक पतली डंडी में सात लहसुन की कलियों को डालकर उसे घर की छत पर रख दें। इससे घर से नकारात्मकता दूर होती है। जैसे जैसे लहसुन सूखेंगे आपके घर की स्थिति भी सुधरती जाएगी। अगर आपको अक्सर नज़र लग जाती है तो एक नीले कपड़े में एक लहसुन का टुकड़ा बांधें और इसे अपने घर के दरवाजे या उस स्थान पर रखें जहां से नज़र लगने की संभावना है। ये टोटका नज़र उतारने में मदद कर सकता है। अगर आप अक्सर बीमार रहते हैं तो एक लहसुन की कली को दूसरे लोगों के ऊपर घुमाएं और उसे बाद में पानी में डाल दें। ये प्रयोग बीमारियों को रोकने और नष्ट करने में मदद करता है। यदि धन की कमी से आप परेशान हैं तो शनिवार के दिन अपने पर्स में लहसुन की एक कली रख लें। फिर इस कली को हर शनिवार बदलते रहें। ऐसा करने से जातक को कभी भी धन की कमी नहीं होती। यदि आपके पास भी पैसा नहीं टिकता, धन हानि होती है, तो अपने घर दुकान की तिजोरी या फिर धन स्थान पर कपड़े में लपेटकर लहसुन की कली रख दें। इससे आपके पास धन टिकने लगेगा। बहुत गरीबी हो तो लाल रंग के कपड़े में लहसुन की दो कली बांधकर एक पोटली बना लें और फिर इस पोटली को ज़मीन में दबा दें। ऐसा करने से तेज़ी से धन वृद्धि होगी, आपकी आर्थिक तंगी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। यदि व्यापार में बार बार घाटा हो रहा हो, तरक्की में बाधाएं आ रही हों, तो लहसुन की पाँच या सात कलियां एक कपड़े में बांधकर अपने दुकान के ऑफिस या कारखाने के मुख्य दरवाजे पर टांग दें। ऐसा करने से नुकसान होना बंद हो जाएगा, साथ ही बाधाएं दूर होने लगेंगी, कारोबार में तरक्की मिलने लगेगी। लाख मेहनत के बाद भी अगर आपको मनचाहा परिणाम नहीं मिल रहा या फिर आप हर काम में असफल हो रहे हैं तो शनिवार के दिन अपने पर्स में लहसुन की एक कली रखें और दो दिन बाद इसे हटा दें। इस टोटके को करने से भाग्य के साथ साथ धन का मार्ग भी खुलता है। इसी के साथ प्रिय मित्रों, आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो में हमने बहुत से उपाय बता दिए हैं, जड़ी बूटियां बता दी हैं। इनमें से कोई सा भी उपाय आप कर सकते हैं, आपको मनोवांछित फलों की प्राप्ति होना तय है। इसी के साथ अगर वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अगर अभी तक चैनल को ही सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।